एक बार की बात है, घने जंगल में बसे एक छोटे से गांव में Lily नाम की एक जवान लड़की रहती थी। उसके पास एक जिज्ञासु भावना और ज्ञान के लिए एक अतृप्त प्यास थी। हर दिन Lily घने जंगल में भटकती, प्रकृति के चमत्कारों को देखती और अपने अंतहीन सवालों के जवाब तलाशती। एक धूप वाली सुबह, जब वह एक छिपे हुए उपवन की खोज कर रही थी, Lily को जमीन पर पड़ा एक चमकीला ताबीज मिला। साजिश, उसने इसे उठाया और उसके माध्यम से ऊर्जा प्रवाह का एक उछाल महसूस किया। उसके बारे में जाने अनजाने, ताबीज में प्राचीन शक्तियां थीं जो इसे पहनने वाले को जानवरों के साथ संवाद करने की क्षमता प्रदान करती थीं। अपने नए उपहार से उत्साहित Lily ने जंगल के प्राणियों के साथ बातचीत शुरू की। उसने बूढ़े उल्लू की बुद्धि सुनी, शरारती गिलहरियों के साथ हंसी और चंचल खरगोशों के साथ रहस्य साझा किए। Lily की दोस्ती के लिए आभारी जानवरों ने अपनी छिपी प्रतिभा को प्रकट किया और उसे जीवन के मूल्यवान सबक सिखाए। Lily की असाधारण प्रतिभा के बारे में बात फैल गई, जो एक बुद्धिमान वृद्ध ऋषि के कानों तक पहुंची। लड़की की करुणा और ज्ञान की प्यास से प्रभावित होकर ऋषि ने उसे अपने विनम्र निवास पर आमंत्रित किया। वह उनके गुरु बन गए, उन्हें प्राचीन ज्ञान की शिक्षा दी और ज्ञान के मार्ग पर उनका मार्गदर्शन किया। जैसे जैसे साल बीतते गए, Lily एक बुद्धिमान और सम्मानित महिला के रूप में विकसित हुई, जो अपनी दयालुता और ज्ञान के लिए दूर दूर तक जानी जाती थी। उन्होंने अपना जीवन जंगल और उसके जीवों की रक्षा करने, सभी प्राणियों के बीच सद्भाव और समझ फैलाने के लिए समर्पित कर दिया। और इसलिए एक बार उत्तर की तलाश में जंगल में भटकने वाली युवा लड़की प्रकाश की किरण बन गई, जिसने दुनिया को अपने ज्ञान और सभी जीवित चीजों के लिए प्यार से रोशन किया।